जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आप सभी का Raja Gupta और आप लोगों का 10 जनवरी 2024 के डेली current affairs की क्लास पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कॉपी पेन लेकर के बैठे और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूं उससे आप नोट कीजिए, क्योंकि self made note, hand made note आपको हमेशा याद रहेंगे। तो 10 जनवरी 2024 से संबंधित आइए महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। और पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा, तो पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ आज के सेशन का आगाज करते हैं। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। पहला क्वेश्चन देखिए, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की 46 सेशन की अध्यक्षता और मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसकी मेजबानी भारत देश करेगा। कौन करेगा? भारत देश इसकी मेजबानी करेगा। अब यहाँ पे अन्य ऑप्शंस भी हैं, उसे भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो अजरबैजान की हम बात करें तो कॉप 29 कहां पर होने वाला है? 2024 का कॉप 29 कहां पर होगा? तो ये अजरबैजान में होगा। अजरबैजान की राजधानी बाकू है, यहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। अब आपसे पूछा जा सकता है, आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, सर कॉप 28 कहां पर हुआ? तो कॉप 28 जो हुआ यूएई में हुआ, ठीक है, और 2023 में इसका आयोजन किया गया था। और कॉप 27 कहां पर हुआ? तो ये भी लिख लीजिएगा, कॉप 27 2022 ये कहां पर हुआ? ये इजिप्ट में हुआ। कहां पर हुआ? इजिप्ट में इसका ऑर्गेनाइजेशन हुआ। और फिर अगर आपसे पूछा जाए कॉप 26 कहां पर हुआ, तो स्कॉटलैंड में हुआ। कहां पर हुआ? स्कॉटलैंड पे इसका आयोजन किया गया। सारे हमने समझ लिए। देखिए रशिया में क्या होने वाला है, तो रशिया में ब्रिक्स समिट होने वाला है। तो ब्रिक्स समिट 2024 इस साल का कहां पर होगा? रशिया में होगा। अगर ब्राजील की बात करें तो ब्राजील में क्या होने वाला है दोस्तों? जी ट्वेंटी सम्मेलन होने वाला है। 2024 का जी ट्वेंटी सम्मेलन ब्राजील में होगा। 2023 कहां पर हुआ था? इंडिया में हुआ था। 2023 इंडिया में हुआ था। 2022 कहां पर हुआ था? इंडोनेशिया में हुआ था। कहां पर हुआ था? इंडोनेशिया में। और 2021 कहां पर हुआ था? इटली में इसका आयोजन किया गया था। और 2000 जो 24 है वो कहां पर होगा? ब्राजील में होगा। 2025 कहां पर होगा? साउथ अफ्रीका में आयोजित किया जाएगा। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपने यहाँ पे नोट किया होगा, समझा होगा। अब आइए वापस से चलते हैं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की 46 सेशन की अध्यक्षता जो भारत कर रहा है, इसके बारे में डिटेल से समझते हैं। तो देखिए भारत किस सेशन की अध्यक्षता कर रहा है, तो ये बात आपको याद रखनी है। तो भारत यहाँ पे 46 सेशन की अध्यक्षता, 46वें सेशन की अध्यक्षता और मेजबानी भारत करेगा। और इसका आयोजन इसी साल होगा, ये जुलाई महीने में होगा। 21 से लेके 31 जुलाई के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा। कहां पर? न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया जाएगा। और यूनेस्को में भारत के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं वो कौन है? विशाल वी वर्मा है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, कौन है? विशाल वी वर्मा।
दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं कि ये सम्मेलन कैसा सम्मेलन है, आखिर इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या है, what is the objective of this conference. तो देखिए हर साल विश्व धरोहर समिति साल में एक बार मिलती है और इसे कहा जाता है वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन, ठीक है। इसमें होता क्या है, आपको पता है कि भारत में अभी पिछले वर्ष हमने दो इंपॉर्टेंट यूनेस्को साइट को यहाँ पर लिस्ट कराया है। एक आपको शांति निकेतन है और एक होयसाला टेम्पल है, ठीक है। तो ये कौन डिसाइड करता है? ये धरोहर समिति डिसाइड करती है, जिसे हम बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी बोलते हैं, ये मिलकर के डिसाइड करती है। तो किसी भी देश का कौन सा यूनेस्को साइट होगा तो ये कौन डिसाइड करेगा? वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी डिसाइड करेगी और यही इसी पर बातचीत होती है, ठीक है। तो धरोहर की लिस्ट में शामिल करना है या नहीं, इसका डिसीजन इस कमेटी के द्वारा किया जाता है और भारत इसकी इस बार अध्यक्षता कर रहा है, बहुत बड़ी बात है। दोस्तों बात कर लेते हैं यूनेस्को की। तो यूनेस्को की स्थापना कब हुई है दोस्तों? 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। आंद्रे अजोले यहाँ के वर्तमान में डायरेक्टर जनरल है और 193 मेंबर्स है। कितने मेंबर्स हैं? 193 मेंबर्स हैं। दोस्तों भारत इस साल क्वाड की भी अध्यक्षता कर रहा है, लेकिन अभी स्थगित कर दिया गया है। क्वाड में यहाँ पर अमेरिका के राष्ट्रपति शामिल नहीं हो पा रहे हैं, इस वजह से इसे स्थगित कर दिया गया है। देखिए यूनेस्को की जब हम बात करें तो यूनाइटेड नेशन की स्पेशल एजेंसी है। इसका काम है पूरी दुनिया में प्रमोट करना, पीस को प्रमोट करना, शांति को प्रमोट करना, एजुकेशन के माध्यम से, नेचर के माध्यम से, कल्चर के माध्यम से, सोशल साइंस और कम्युनिकेशन के माध्यम से। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये यूनेस्को साइट है, आपको याद रखना है 41 नंबर का यूनेस्को साइट शांति निकेतन है, जिसकी लोकेशन पश्चिम बंगाल में है, और ये 42 नंबर का यूनेस्को साइट है जिसकी लोकेशन होयसाला टेम्पल जो आप जानते हैं कर्नाटक में है। तो ये टोटल भारत में 42 यूनेस्को साइट हो चुके हैं। यहां पर आप देख पा रहे हैं यूनेस्को ने हाल ही में केरल के कोझिकोड को एक साहित्यिक शहर का दर्जा दिया है। वहीं पे एमपी के मध्य प्रदेश में ग्वालियर है और इसे कहा है संगीत का शहर, ये सिटी ऑफ म्यूजिक के नाम से जाना जाएगा। तो सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको केवल एक क्वेश्चन में मिल गई। दोस्तों आप सभी देख रहे हैं 10 जनवरी 2024 के डेली current affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. लगातार 764 डेज से आपको current affairs पढ़ा रहा हूं, ठीक है। दोस्तों आप सभी को अगर लगता है कि मैं आप लोगों के लिए इतने सालों से मेहनत कर रहा हूं तो आप जरूर शेयर कीजिए इस लेक्चर को और सभी दोस्तों को इसका प्रॉफिट होना चाहिए। सुबह सिक्स एम पर हम यहाँ पे current affairs की क्लास कंडक्ट करते हैं। इस क्लास की जो विशेष बात है वह है सबसे कम समय में current affairs, Hindi English दोनों माध्यम में आपको क्लास प्रोवाइड की जाती है और ल्यूसेंट स्टैटिक जीके का तड़का मिलता है। Studykar Application है जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिलेगा।
या फिर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स पर इसका लिंक पिन किया गया है, वहां से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और ई बुक सेक्शन में जब आप जाएंगे तो डेली current affairs महामैराथन की पीडीएफ आपको यहां पर मिल जाएगी। और आज दोस्तों इंग्लिश मीडियम की भी आपकी ई बुक लॉन्च हो गई है। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है जिससे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों second question, next important question आइए देखते हैं। राशिद खान का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? Rashid Khan passed away, who was he? तो देखिए राशिद खान जो थे शास्त्रीय गायक थे, क्लासिकल सिंगर थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। राशिद खान क्लासिकल सिंगर थे। आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं शास्त्रीय गायक उस्ताद राशिद खान जी को, जो अब हमारे बीच में नहीं रहे और 9 जनवरी का इनका निधन हो गया है। आज 10 जनवरी सुबह हमने कल ही ये क्वेश्चन को पिक किया है। देखिए इनकी उपलब्धियों की बात करें तो भारत का जो चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है पद्मश्री है और 2006 में इन्हें सम्मानित किया गया। फिर 2022 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, जो कि भारत का तीसरा सर्वोच्च सम्मान है। 2022 में इन्हें नवाजा गया है। ठीक है, तो विशेष क्वेश्चन बन सकता है कि इन्हें कौन से पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है ये किस घराने से बिलोंग करते हैं, तो ये भी याद रखिएगा ये घराना है रामपुर सहरासा घराना। ठीक है, रामपुर सहरासा घराना के जो गायक राशिद खान, राशिद खान उस्ताद इनायत हुसैन खान के पड़पोते थे। ठीक है, वो भी बहुत फेमस थे, तो आप इनका भी नाम याद रखिएगा। ये है इनायत हुसैन खान, इनके पड़पोते कौन थे? ये है राशिद खान। ठीक है, अब दोस्तों हाल ही में हुए निधन की बात करेंगे, क्योंकि निधन की बात आई है तो जितने भी अभी निधन हुए हैं तो एक बार उसे पूरा रिवाइज कर लेते हैं जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो पहली बात करेंगे हम भारतीय अमेरिकी शिक्षाविद वेद प्रकाश नंदा की, इनका निधन हो गया है। नेता और अभिनेता विजयकांत का हाल ही में निधन हुआ है। ली सुन क्यून, यहां पर आप देख पा रहे हैं साउथ कोरिया के बहुत फेमस एक्टर थे, इनका निधन हो गया है। हॉलीवुड के अभिनेता आंद्रे ब्रूघेर का निधन हुआ है और जूनियर महमूद स्टमक कैंसर से पीड़ित थे, ये एक्टर थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। यहां पे बात करें आर सुब्बालक्ष्मी की, ये अभिनेत्री थी। हेनरी किसिंजर नोबेल शांति पुरस्कार विजेता थे। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज अगर आपसे पूछा जाए कौन थे तो फातिमा बीवी थे, ये भी इनका निधन हो गया है। और यहाँ पे अमेरिका की जो पूर्व प्रथम महिला थी रोजलिन कार्टर, इनका निधन हो गया है। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, गैब्रियल अटल किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो Gabriel Attal has become the prime minister of which country? तो फ्रेंड्स गैब्रियल अटल की बात करें तो फ्रांस को नया प्रधानमंत्री मिल गया है और ये एलजीबीटी एलजीबीटी ये इस कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं और ये है गैब्रियल अटल, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री। देखिए लग्जमबर्ग के, अगर आपसे पूछा जाए लग्जमबर्ग के पीएम कौन है तो ल्यूक फ्रीडन। कौन है? ल्यूक फ्रीडन लग्जमबर्ग के प्रधानमंत्री हैं। न्यूजीलैंड की बात करें तो क्रिस्टोफर लक्सन, क्रिस्टोफर लिखिएगा, क्रिस्टोफर लक्सन, ये यहाँ के, ये हिपकिंस की जगह लिए हैं न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन है। पोलैंड के नए प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क, क्या नाम है लिखिएगा, डोनाल्ड टस्क। कौन है? डोनाल्ड टस्क पोलैंड के प्रधानमंत्री, ठीक है। तो गैब्रियल अटल की हम बात करें फ्रांस के, जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये देश के अगले प्रधानमंत्री आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। एलजीबीटी कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, चौंतीस साल के हैं मात्र और सबसे ये युवा प्रधानमंत्री हैं। He is the youngest prime minister of France. और यहाँ के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो हैं। आपको पता है 2024 का जो गणतंत्र दिवस होने वाला है उसमें ये चीफ गेस्ट बुलाए गए हैं, ठीक है। तो इन्होंने प्रधानमंत्री बनाने का फैसला लिया है। गैब्रियल अटल किनके स्थान पर आए हैं ये भी पूछा जा सकता है। तो इनके पहले जो प्रधानमंत्री थे एलिजाबेथ बॉर्न थे, तो उनकी जगह पर गैब्रियल अटल नए प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है। अभी तक ये एजुकेशन मिनिस्टर थे, अब ये प्रधानमंत्री बना दिए गए हैं। जैसा कि मैंने बताया L G B T Q plus community से ये बिलोंग करते हैं। देखिए फ्रांस की बात आई दोस्तों तो फ्रांस की लोकेशन देखते हैं। आप यहाँ पे फ्रांस को आप देख पा रहे हैं, ये यूरोपियन कंट्री है। किसमें आता है? यूरोप में आता है। अब पड़ोसी देशों पर नजर डालें तो देखिए बेल्जियम है, लग्जमबर्ग है, स्विट्जरलैंड है, जर्मनी है, इटली है, ठीक है। इधर से देखें तो स्पेन है। आप इसके ऊपर देखेंगे तो आपको इंग्लिश चैनल दिखने को मिलेगा जो कि फ्रांस और यूके के बीच में है इंग्लिश चैनल, आपने कई बार नाम सुना होगा। फिर ठीक नीचे आपको फ्रांस के भूमध्य सागर देखने को मिलेगा, मेडिटेरियन सी देखने को मिलेगा। और यह है बे ऑफ बिस्के जो कि किससे लगा हुआ है? फ्रांस से लगा हुआ है। और ऊपर अटलांटिक सागर। पूरी हमने मैप को भी समझ लिया। तो फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, ठीक है। और यहाँ के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन है। 2024 के जो चीफ गेस्ट होने वाले फ्रांस के वो कौन है? इमैनुअल मैक्रोन होने वाले हैं, हमारे गणतंत्र दिवस में चीफ गेस्ट होंगे। यहां पर दोस्तों इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट में परीक्षा संजीवनी ले लीजिए। हाल ही में कांगो के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं पूछा जा सकता है, तो ये फेलिक्स, ये है सेसिकेदी, फेलिक्स त्शिसेकेदी यहाँ के कांगो के प्रेसिडेंट हैं। मिशाल अल अहमद अल जबर अल सबा कुवैत के नए आमिर बने हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि मिस्र के नए प्रेसिडेंट कौन है तो अब्दुल फतेह अल सीसी की तीसरी बार राष्ट्रपति बने, तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं। 2023 के गणतंत्र दिवस पे ही हमारे चीफ गेस्ट थे। नेपाल के नए राष्ट्रपति हैं रामचंद्र पौडेल और पुष्प कमल जो पुष्प कमल जो है वो कौन है? नेपाल के प्रधानमंत्री हैं।
आइए देखते हैं दोस्तों चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न, लोकसभा के कितने सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है? How many Lok Sabha MP has been awarded the Sansad Ratna award? तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा पांच व्यक्तियों को यहां पर, पांच सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कितने? पांच संसद रत्न पुरस्कार दिए गए। आइए जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो पुरस्कार है क्यों दिया जाता है, किस किस श्रेणी में दिया जाता है, कब से शुरू हुआ, सब कुछ डिटेल में जानेंगे। देखिए भारत के वर्तमान जो लॉ मिनिस्टर हैं वो है अर्जुन राम मेघवाल जी। तो अर्जुन राम मेघवाल की नेतृत्व पर एक ज्यूरी बनाई गई थी और यहाँ पे सांसदों का चयन किया गया है, सिलेक्शन किया गया है। तो आइए जानते हैं कौन कौन है, ठीक है। तो दोस्तों किन सांसदों को ये पुरस्कार दिया जाता है, तो उन पार्लियामेंट्स को यहाँ पर प्रमोट किया जाता है, उनके अचीवमेंट्स को दर्शाया जाता है जो सबसे बेहतरीन काम करते हैं। और ये जो पुरस्कार दिया जाता है इसका आइडिया किसने दिया था, तो भारत के जो एक्स प्रेसिडेंट हैं, जो एपीजे अब्दुल कलाम, जिन एपीजे अब्दुल कलाम, दोस्तों अगर आपको इंस्पिरेशन लेनी है ना तो आप हमेशा एपीजे अब्दुल कलाम को अपना आइडल मान के चले। आप देखेंगे कितनी गरीबी से ये राष्ट्रपति तक का सफर इन्होंने तय किया है, तो आप एक छोटी सी सरकारी नौकरी का सफर तो आसानी से तय कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप इन्हें अपना रोल मॉडल मानिए, आप किसी को रोल मॉडल मत मानिए। एपीजे अब्दुल कलाम जैसे व्यक्ति ना होंगे और ना है और ना कभी ऐसा कोई व्यक्ति होगा। 2002 से 2007 तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं एपीजे अब्दुल कलाम, और इन्हीं की सलाह पर यह पुरस्कार की शुरुआत की गई थी, संसद रत्न पुरस्कार के। आइए जानते हैं उन सभी नेम्स को जिन्हें अवार्ड किया गया। तो सबसे पहले हैं सुकांत मजूमदार, जो भाजपा पार्टी को बिलोंग करते हैं। श्रीकांत एकनाथ शिंदे, ये शिवसेना पार्टी को बिलोंग करते हैं और ये महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं। सुधीर गुप्ता, राम सिंह कोले, कुलदीप राय शर्मा, इनकी पार्टियों का नाम इनके सामने लिखा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों संसद महारत्न पुरस्कार भी इसी कैटेगरी में दिया जाता है। तो यहाँ पे चार व्यक्ति हैं, एन के प्रेमचंद्रन, अधीर रंजन चौधरी, विद्युत बरन महतो और हीना विजय कुमार गावित, ठीक है। तो एन के प्रेमचंद्रन आरएसपी पार्टी को बिलोंग करते हैं, राज्य केरल है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं अधीर रंजन चौधरी, जो कि पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं। तो आप यहाँ पे इनकी पार्टी और राज्यों का नाम देख पा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ कमिटीज है जिनको यहाँ पे संसद महारत्न पुरस्कार मिला है। एग्रीकल्चर कमेटी के अध्यक्ष पीसी गद्दी गौड गौडर को मिला है। वित्त समिति के अध्यक्ष जयंत सिन्हा को मिला है। परिवहन और पर्यटन समिति के अध्यक्ष विजय साई रेड्डी को भी मिला है। वहीं पे संसद उत्कृष्ट मन रत्न पुरस्कार किसे दिया गया है, तो सुप्रिया सुले को दिया गया है, जो कि एनसीपी की सांसद है, एनसीपी से सांसद है, महाराष्ट्र को बिलोंग करती है। यहाँ पे बात करेंगे श्रीरंग अप्पा बर्ने।
जो कि शिवसेना महाराष्ट्र को बिलोंग करते हैं। तो ये पूरे मैंने आपको पूरी लिस्ट बता दी है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज, अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो जो आप नए स्टूडेंट्स हैं तो आप लोग जान लीजिए, पूरे एक साल का current affairs का ईयर बुक लॉन्च किया गया है। लगभग 321 पन्ने की ये 321 पेजेस की ये ईयर बुक है जो कि Studykar Application पर आपको मिल जाएगी। राष्ट्रीय से लेकर अंतरराष्ट्रीय आर्थिक वैज्ञानिक टोटल यहाँ पे दोस्तों 21 अलग अलग यहाँ पे एडिशन में आपको पूरा current affairs कवर कराया गया है। ये आप इंडेक्स देख पा रहे हैं, मैंने कुछ सैंपल यहाँ पे अटैच किया है। इसके 500 महत्वपूर्ण प्रश्न एक विशेषता है, 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने यहाँ पे इंक्लूड किया है। You have to download Studykar application from Google Play Store, then you have to go to e-book section और फिर आप 2023 के ईयरली बुक पे चले जाएंगे, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। Monthly current affairs English medium में बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी दोस्तों, वो भी आपकी डिमांड पूरी हो गई है, आज ये लॉन्च हो गया है। ठीक है, आइए देखते हैं पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न, अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की पहली बैठक कहां पर आयोजित की गई? Where was first meeting of Inland Waterways Development Council has been held? तो देखिए पहली जो बैठक की गई है कहां पे की गई? कोलकाता में की गई। कहां पे की गई? कोलकाता में। यहां पर अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की पहली बैठक आयोजित की गई। क्या करती बताता हूं, पहले आइए जानते हैं चेन्नई में, बेंगलुरु में, न्यू दिल्ली में। तो बेंगलुरु में अभी इस बार क्या हुआ था? विश्व कॉफी सम्मेलन हुआ था। क्या हुआ था? विश्व कॉफी सम्मेलन कहां पर हुआ था? ये बेंगलुरु में आयोजित किया गया था। ठीक है, और यहां पर अगर आपसे पूछा जाए अंतरराष्ट्रीय समुद्री सम्मेलन कहां पर हुआ, समुद्री सम्मेलन कहां पर हुआ है, तो समुद्री सम्मेलन आपको याद रखना चेन्नई में हुआ है। अगर आपसे पूछा जाए कि न्यू दिल्ली में क्या हुआ था, तो विश्व निवेश सम्मेलन हुआ था। क्या हुआ था? विश्व निवेश सम्मेलन न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट समिट। अब आइए जानते हैं दोस्तों कोलकाता में जो अंतरराष्ट्रीय जलमार्ग विकास परिषद की पहली बैठक है, इसका क्या मकसद है, इसकी अध्यक्षता किसने की है? तो दोस्तों इसकी जो अध्यक्षता की है ये है सर्बानंद सोनोवाल। अब इनके बारे में आप याद रखिएगा, ये भारत के मिनिस्टर ऑफ शिपिंग और वाटरवेज को संभाल रहे हैं। केंद्रीय पतन पोत परिवहन और जल मार्ग मंत्री हैं सोनोवाल, इन्होंने इसकी अध्यक्षता की है। और देखिए नाम से स्पष्ट है, अंतर्देशीय जलमार्ग। आपको पता है कि भारत में बहुत सारी नदियां बहती हैं, अगर हम उन नदियों का इस्तेमाल अपने जल मार्ग के लिए करेंगे तो यहाँ पे जो रोड पर जो प्रेशर है वो कम होगा और जो वाटरवे सस्ता भी होता है, पोल्यूशन भी नहीं फैलता है। तो इसे डेवलप करने का हमारा प्रयास है। ठीक है, तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के द्वारा इसका आयोजन किया गया है और देश की जो इनलैंड वाटरवेज है उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए इसको यहाँ पे इस कमेटी का यहाँ पर सम्मेलन किया गया ताकि इसको आगे बढ़ाया जा सके। और दोस्तों इसमें पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की प्रतिबद्धता जताई जा रही है। यहाँ पर नदी में क्रूज पर्यटन का विकास किया जाएगा और 2047 तक टारगेट है कि जो पैसेंजर्स हैं अभी दो लाख हैं और दो लाख से बढ़ाकर हम पंद्रह लाख कर देंगे। इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होगा, पर्यावरण के लिए भी अच्छा है, तो सभी मायने से अच्छा है। Inland Waterways Authority of India की हम बात करें तो उन्नीस सौ छियासी में इसका स्थापना हुआ था। इसका हेडक्वार्टर नोएडा में है। संजय बंदोपाध्याय इसके वर्तमान अध्यक्ष। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं नॉलेज फैक्ट्री में निर्वाचन आयोग की बात करें, कुछ इंपॉर्टेंट कमीशंस की बात करें जिसकी स्थापना हुई है। तो इलेक्शन कमीशन की स्थापना कब हुई? 1950 में हुई है। यूपीएससी की स्थापना वैसे तो 1926 में हुई है, लेकिन आजादी के बाद 1950 आप याद रखिएगा। योजना आयोग की स्थापना 1950 में हुई, अब ये नीति आयोग में चेंज हो गया है। 2015 में इसे नीति आयोग में बदल दिया गया है। 1 जनवरी 2015 में इसे नीति बना दिया गया है। वित्त आयोग की स्थापना 1951 में हुई है। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में। केंद्रीय सतर्कता आयोग, ठीक है, उन्नीस सौ चौसठ में स्थापित हुआ। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना 1992 में हुई है। अनुसूचित जनजाति आयोग 2003 में, और नीति के बारे में तो मैंने आपको बताया। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है। आइए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, अंतरराष्ट्रीय पर्पल उत्सव 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया? The International Purple Festival 2024 has been organised in which state? तो फ्रेंड्स गोवा में, याद रखिएगा कहां पर हुआ था, गोवा में अंतरराष्ट्रीय पर्पल उत्सव 2024 का आयोजन किया गया। असम में कौन सा होता है? तो भोगली बिहू, भोगली बिहू, कटी बिहू, जितने भी बिहू लगे हैं वो सारे महोत्सव कहां पर होते हैं? असम में होते हैं। बिहार में होता है थावे महोत्सव। बिहार में क्या होता है? थावे महोत्सव का आयोजन किया जाता है बिहार में। अगर आपसे पूछा जाए कि सिक्किम में कौन सा उत्सव होता है तो इसे कहते हैं भूमचू फेस्टिवल। क्या बोलते हैं? भूमचू फेस्टिवल, ठीक है, सिक्किम में इसका आयोजन किया जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों अंतरराष्ट्रीय पर्पल उत्सव 2024 के बारे में डिस्कस करते हैं। तो 8 जनवरी को गोवा में स्टार्ट हुआ है, जो 13 जनवरी तक चलेगा। गोवा में इसका आयोजन किया जाएगा। गोवा के जो चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत हैं और ये इसके मुख्य अतिथि होंगे। और यहाँ पर संगीत, नृत्य और मनोरंजन बहुत सारे कार्यक्रम होंगे। यहाँ पर आकर्षक प्रदर्शनी होगी। इसके माध्यम से इसका मकसद है दिव्यांगजनों की प्रतिभा को सामने लाना। तो यहाँ पर जो दिव्यांगजन हैं, जो जिनके पास आप कह सकते हैं जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है, उनकी प्रतिभा को प्रदर्शित करने का एक प्रकार का से प्लेटफॉर्म है। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स को डिस्कस करते हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं।
लेवेंडर महोत्सव कहां पर मनाया जाता है? जम्मू कश्मीर में लेवेंडर महोत्सव का आयोजन किया जाता है। मोनलम चेनमो उत्सव लेह में, माघी मेला महोत्सव ये कहां पर आयोजित होता है? पंजाब में इसका आयोजन किया जाता है। अर्बन क्लाइमेट फिल्म महोत्सव कहां पर होता है? कोलकाता में इसका आयोजन होता है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, पुस्तक फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी किसने लिखा है? Who has written the book four stars of destiny? तो फ्रेंड्स इसे लिखा है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने। किसने लिखा है? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने पुस्तक फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी को लिखा है। यहाँ पे अमिताभ घोष की पुस्तक पूछा जा सकता है, इनकी काफी फेमस पुस्तक है स्मोक एंड एशेस। क्या नाम है इनका? स्मोक एंड एशेस इस पुस्तक का नाम है जो अमिताभ घोष ने लिखी है। रस्किन बॉन्ड ने लिखी है the golden years. Ruskin Bond ने लिखी है द गोल्डन ईयर्स, इस पुस्तक का भी नाम आप याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर स्वप्निल पांडे की जो बुक है वो है Balidan, Balidan the para forces, Balidan the para forces इस पुस्तक को किसने लिखा है? स्वप्निल पांडे ने इस पुस्तक को लिखा है, ठीक है। तो दोस्तों आइए देखते हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने जो फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी लिखी है, तो आप यहां पर देख पा रहे हैं ये अट्ठाईसवें सेना प्रमुख रह चुके हैं जनरल एम एम नरवणे। अभी वर्तमान जो हमारे थल सेना अध्यक्ष हैं उनका नाम है मनोज पांडे। क्या नाम है? मनोज पांडे। ये पहले रह चुके थे और इन्होंने इस पुस्तक को लिखी है, ठीक है। तो दोस्तों इन्होंने बताया जब ये इस पद पर थे, जब ये सेना के रूप में काम कर रहे थे, तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट मोमेंट्स के बारे में इस बुक में बताया गया है, ठीक है। लद्दाख स्टैंड ऑफ के बारे में भी बताया है, जब भारत और चीन के बीच के जो सैनिकों के बीच में हिंसक झड़प हो गई थी गलवान घाटी में, गलवान वैली में। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तक मैं आपको बता देता हूं। कृष्णा द सेवन सेंस, इसे किसने लिखा है? ए के भट्टाचार्य ने। डॉक्टर विजय डाडा ने लिखा है रिंग साइड, और आजाद लिखा है गुलाम नबी आजाद ने। Irfan a life in movie, इसे शुभ्रा गुप्ता ने लिखा है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, आठवां प्रश्न आप सभी के सामने रहा। हाल ही में किस देश ने लक्षद्वीप में अलवणीकरण कार्यक्रम शुरू किया है? Which country has launched a desalination programme in Lakshadweep? तो दोस्तों ये जो अलवणी कार्यक्रम है इजराइल देश ने स्टार्ट किया है। किस देश ने स्टार्ट किया है? इजराइल देश ने यहाँ पे स्टार्ट किया है। इजराइल हमेशा बताता रहा है कि वो भारत का कितना महत्वपूर्ण दोस्त है, कितना महत्वपूर्ण यहाँ पे फ्रेंड है। अभी आपको एक घटना पता चली थी, काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा था, आज भी ट्रेंड कर रहा है, बॉयकॉट मालदीव्स। तो दोस्तों आपने देखा था पीएम मोदी जी ने एक इमेज शेयर की थी लक्षद्वीप की, जहां पर वो लक्षद्वीप को एज अ टूरिज्म स्पॉट बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे जो हमारे मित्र देश हैं उसको यहाँ पर वो सहयोग कर रहे हैं, उसमें से हमारा एक देश है इजराइल, और इसने यहाँ पे आलवड़ी कार्यक्रम शुरू किया है। वहां के जो खारा पानी उसको वो मीठा बनाएगा इजराइल।
तो इजराइल ने घोषणा की है 9 जनवरी 2024 को लक्षद्वीप में अलवणीकरण कार्यक्रम प्रारंभ करने जा रहा है और इसमें लक्षद्वीप को पर्यटक यानी टूरिज्म के क्षेत्र में से डेवलप किया जा रहा है। लक्षद्वीप कहां पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों? तो आप यहां पर देखिए, भारत के आप पश्चिम में देखें, ये मुंबई वाला हिस्सा, इधर तरफ देखें तो ये जो आइलैंड्स हैं ये लक्षद्वीप आइलैंड्स हैं। यहां पर आप देखें तो ये अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं, ठीक है। अंडमान निकोबार टूरिज्म में अभी बहुत अच्छा बढ़ रहा है। इसी तरफ मालदीव्स है। अब हमें मालदीव्स की अर्थव्यवस्था को गिराना है और अपनी अर्थव्यवस्था को उठाना है, ठीक है। तो यही मकसद है। यहाँ पर जो पानी है, जो मीठे मीठे पानी की काफी समस्या है और इस वजह से यहाँ के खारे पानी को मीठे में बदलेगा हमारा दोस्त इजराइल, ठीक है। और इस तकनीक को क्या कहा जाता है? डीसैलिनेशन कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? When is World Hindi Day celebrated? तो दोस्तों विश्व हिंदी दिवस आज 10 जनवरी है और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो कल पढ़ा था, यह है प्रवासी दिवस। जो प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 9 जनवरी को। तो 6 जनवरी को क्या मनाया जाता है? ये युद्ध में जो अनाथ हो जाते हैं बच्चे, तो उनके लिए दिवस मनाया जाता है, ठीक है, बच्चों के लिए मनाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा 3 जनवरी को क्या मनाया जाता है? सावित्रीबाई फूले, सावित्रीबाई फूले जी की जयंती मनाई जाती है, 3 जनवरी को ही मनाया जाता है, ठीक है। अब आइए जानते हैं विश्व हिंदी दिवस के बारे में। तो हर साल 10 जनवरी को हम यह दिवस मनाते हैं। इसकी शुरुआत कैसे हुई? 1975 में नागपुर में सबसे पहला विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित किया गया था। हिंदी भाषा को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर हर साल इसका आयोजन किया जाता है, प्रयास यही रहता है। हालांकि कई बार ये नहीं होता है और इसका पहले से पहले से इसका आयोजन डिसाइड हो जाता है। पिछली बार ये फिजी में हुआ था, 2030 में कहाँ पर हुआ था? फिजी में इसका आयोजन किया गया था, नाडी में, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। 2024 का विश्व हिंदी दिवस का थीम क्या है? वो है हिंदी पारंपरिक पारंपरिक ज्ञान और कृत्रिम बुद्धिमत्ता को जोड़ना, ठीक है, याद रहेगा। 2006 में पहली बार इसे मनाया गया था। दोस्तों इसका मुख्य उद्देश्य हिंदी भाषा को प्रमोट करना है। हिंदी की बात करें तो दुनिया में तीसरी सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है। सबसे पहले नंबर पे इंग्लिश है और सेकंड नंबर पे मंदारिन है। सेकंड नंबर पे क्या है? मंदारिन, जो कि चाइना में बोली जाती है, ठीक है। तो 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं और विश्व हिंदी दिवस हम 10 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं आज का आखिरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आज का आखिरी सवाल।
किस राज्य में योग्यश्री योजना शुरू की गई है? Yogyashree scheme has been launched in which state? तो दोस्तों योग्यश्री स्कीम को पश्चिम बंगाल में लॉन्च किया गया है। कहां पर? पश्चिम बंगाल में लॉन्च किया गया है। तो तेलंगाना में अभी महालक्ष्मी योजना स्टार्ट की गई है, इसमें फ्री बस सेवा प्रदान किया जाएगा लड़कियों और महिलाओं को। मध्य प्रदेश में रानी दुर्गावती, रानी दुर्गावती अन्न योजना स्टार्ट किया गया है, ठीक है, श्री अन्न योजना स्टार्ट किया गया है, मोटे अनाज को प्रमोट करने के लिए इसे स्टार्ट किया गया है। हिमाचल प्रदेश में महिला ऋण सशक्तिकरण योजना स्टार्ट किया गया है, यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाएगा, महिला ऋण सशक्तिकरण, महिला लोन स्कीम स्टार्ट किया गया है, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं। तो योग्यश्री योजना जो है पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी ने स्टार्ट किया, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसका मकसद यही है जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं एससी और एसटी छात्र, उन्हें फ्री में प्रशिक्षण दिया जाएगा, फ्री में कोचिंग दी जाएगी। कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं हैं। मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना असम राज्य ने स्टार्ट किया। युवा मितान परिवहन योजना छत्तीसगढ़ में स्टार्ट हुआ है। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना बिहार में स्टार्ट हुआ है। योग्यश्री योजना कहां पे स्टार्ट हुआ है? पश्चिम बंगाल में। और मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना एमपी में स्टार्ट हुआ है, मध्य प्रदेश में इसे स्टार्ट किया गया है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, नेक्स्ट। दोस्तों यहाँ पे 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने डिटेल से कवर किया और मैं 30 मिनट में शायद एक सेकंड भी रुका हुआ हूं, ठीक है। तो आप भी नहीं रुकना, आप भी कभी नहीं थकना, जब तक अपने सपने को पूरा ना कर लेना तब तक आगे बढ़ते जाना, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ट्रिपल आर सेशन में पहुंच गए हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। 10 मिनट में जो 30 से 35 प्रश्न करते हैं वही हमारा टारगेट होता है। किस मुख्यमंत्री को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 मिला है? कमेंट बॉक्स पे उत्तर दीजिए। तो ये है योगी आदित्यनाथ जी। लॉन्ग जंपर शैली सिंह ने सेइको गोल्डन ग्रैंड प्रिक्स में कौन सा मेडल जीता है? इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा कहां पर आयोजित हो रही है? कहां पर हुआ है? जेनेवा में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट है, गृह मंत्री अमित शाह ने जनगणना भवन का उद्घाटन कहां पर किया है? तो न्यू दिल्ली में इसका उद्घाटन किया है। भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस, when is Indian Commonwealth Day celebrated? तो 24 मई को यह सेलिब्रेट किया जाता है। त्रिपुरा राज पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो सौरभ गांगुली बने हैं। अभी पश्चिम बंगाल के भी ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली बनाए गए हैं।
शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला दुनिया का पहला देश, क्वेश्चन आ चुका है, ये आयरलैंड है, ठीक है। कौन सा राज्य पूरी तरीके से ई शासित राज्य बन गया है? तो केरल ये राज्य है जो पूरी तरीके से ई गवर्न स्टेट बन गया है। हरिबुद्ध मागर किस देश के पर्वतारोही हैं जिन्होंने कृत्रिम पैरों के साथ माउंट एवरेस्ट फतेह किया है? तो नेपाल के हैं। कहाँ के? नेपाल के हैं। दोस्तों कल 9 जनवरी था और 9 जनवरी के इंपॉर्टेंट current affairs का यहां पर रिवीजन करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किससे मिला है? तो यह ओपेनहाइमर। नेक्स्ट है, शेख हसीना किस देश की लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री बनी है? तो यह है बांग्लादेश की, ठीक है, बांग्लादेश की। यूरोपीय निवेश बैंक की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इनका नाम है, ये है नादिया कैल्विनो। दोस्तों यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की निदेशक हैं, डब्ल्यू एच ओ की, डब्ल्यू एच ओ नहीं, डब्ल्यू टी ओ की निदेशक है। मैंने कल डब्ल्यू एच ओ बोल दिया था, आप इसे सही कर लेना, ठीक है। हिम तेंदुआ किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया है? तो हिम तेंदुआ जो है किर्गिस्तान का राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया। किस राज्य के महाकाल लोक में प्रसादम का उद्घाटन किया गया? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में है। किस राज्य में कदम काल का 10वीं शताब्दी ईस्वी का एक शिलालेख खोजा गया है? गोवा में खोजा गया है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है। सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने हैं? तो सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ये हैं जी राम मोहन राव। एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किस टीम ने जीता है? तो भारत ने इसे जीता है। चक्रवात तलवारों ने किस देश को प्रभावित किया है? तो मेडागास्कर को प्रभावित किया है। देखिए जो जैस्पर है इसने किसको प्रभावित किया है? ऑस्ट्रेलिया को प्रभावित किया है। अभी जो तेज चक्रवात आया था इसका नामकरण किसने किया है? भारत ने इसका नामकरण किया है। जो बिपरजॉय है, बिपरजॉय आपने नाम सुना था, इसका नामकरण किसने किया है? तो इसका नामकरण बांग्लादेश ने किया है, ठीक है। दोस्तों 10 जनवरी 2024 का अब आपका टेस्ट लेने वाला हूं। आपने बहुत अच्छे से current affairs पढ़ा, आखिरी में 10 क्वेश्चन का टेस्ट होता है, ये पता करने के लिए कि आपने कितने अच्छे से इस सेशन को ध्यान से सुना है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? तो 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो इसराइल के प्रधानमंत्री हैं ये। वैश्विक समुद्री शिखर सम्मेलन 2023 कहां पर आयोजित किया गया? चेन्नई में इसका आयोजन हुआ है, ठीक है। लाडली बहना योजना किस राज्य से रिलेटेड है? मध्य प्रदेश राज्य से। कमेंट बॉक्स पे आपके आंसर रुकने नहीं चाहिए।
सभी केंद्र शासित प्रदेश में सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी कौन सा है? तो लक्षद्वीप सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है। अब्दुल फतेह सीसी किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो मिस्र के राष्ट्रपति हैं। ली सुन क्यून किस देश के एक्टर थे जिनका निधन हो गया? साउथ कोरिया के एक्टर थे। नेक्स्ट है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो पेरिस फ्रांस में यूनेस्को का हेडक्वार्टर है। कॉप 28 शिखर सम्मेलन किस देश में किया गया था? तो यूएई में किया गया था। कहां पर किया गया था? यूएई में इसका आयोजन किया गया था। आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, गैब्रियल अटल किस देश के प्रधानमंत्री बने? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आपकी ईयरली Ebook है आज लॉन्च कर दी गई है। इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों का बहुत ज्यादा कमेंट आ रहा था, डिमांड आ रहा था। Monthly current affairs दिसंबर की लॉन्च हो गई है। Monthly current affairs Ebook अगले महीने से और जल्दी देने का प्रयास करेंगे इंग्लिश मीडियम का, तो आप सभी जो है आज इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको ये शाम चार बजे तक उपलब्ध करवा दी जाएगी, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो don't forget to subscribe और शेयर करिएगा। आप हमारी टीम को सपोर्ट करिए, हमारा, हमारी जो टीम है आपके लिए दिन रात काम कर रही है। इंग्लिश मैथ्स रीजनिंग की क्लासेस चल रही हैं, उससे आप जरूर फॉलो कीजिए, आपके लाइफ में आपके सिलेक्शन में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।